हेलो सुडेंट्स तो इस बार हम करने वाले हैं नाइन सेंडड के मोल कंसेप्ट का पांच इंपॉर्टेंट नुमेरिकल डाइस टॉप 5 नुमेरिकल फ्रॉम यॉर चैप्टर आटम संद मॉलिक्यूल्स और यहां पर यह जो हम नुमेरिकल करेंगे अब ऐसा नहीं कि आपको अपली यही कुशन एक्जाम में आएगा ऐसा बिल्कुल नहीं है लेकिन अगर आपको ऐसे कुशन की प्रैक्टिस रही तो आल्मोस्ट आप सारे कुशन्स परफॉर्म कर पाओगे फॉर्मिलास कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं है मैं यहां पर फिल्हाल में दो फॉर्मिलास लिखता हूँ बाकी सब चीजें आल्मोस्ट हम वहीं से निकाल लेंगे पहला फॉर्मिला आप याद रखिये नंबर ओफ मोल्स का अपको जो भी केमिकल का मास दिया है वो लिखिया उसका मोलार मास नीचे लिख दीजिये इससे आपको मिल जाएगा नंबर ओफ मोल्स और फॉर्मिला जो यहां पर आपको पता होना चाहिए यह नंबर ओफ मोल्स या फिर नंबर ओफ मोल्स नंबर ओफ मोल्स अगर आपको डिया है तो आप सीधे पुट कर दो नहीं तो अगर मास दिया हुआ है तो फिर अगे नंबर ओफ मोल्स क्या होता है गिवन मास बाइ मोलार मास इंटू अबो गैदरोज नंबर कितना है सिक्स पॉइंट जीरो टू टू टें रिज्टू टू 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 तो यह दो फॉर्मला जगर आपको पता है याद है तो बस बाखी सब इसली हो जाएगा इसके अलावा मैंने बहुत सारे कॉश्टिंस और भी वीडियो मोल in 4.6 ग्राइम of sodium. चैайте Сबाइम के अब इसली होता है मोलार मास निकालना है आपको गिवन मास दिया हुआ है और 6 stronger आपको atomic mass तो पता होगा 23 unified mass अगर atomic mass 23 unified mass है तो molar mass कितना हो गया इसका molar mass हो गया 23 ही लिखना है और आगे यू की जग़ ग्राम लगा देना है तो यानि अगर one atom का mass है 23u तो one moles of atoms यानि इतने atoms का 6.02 10 raised to 10 23 atoms का जो mass है वो 23 gram हो गया तो अगर हमको यहां molar mass पता है number of moles निकालना है तो simple है number of moles is equal to given mass upon molar mass कितना हो गया भाई देखो given mass कितना है given mass is 20 sorry 4.6 by molar mass molar mass कितना है 23 बस यह divide कर दो 23 टूजा 46 होता है यह 4.6 है तो 0.2 आ जाएगा यानि कितने moles हो गया 0.2 moles of sodium हो गया अब यहां पर देखो एक और चीज पूछी है second question देख लेता है second question में भी बोला गया है calculate number of molecules in 46 RAM of sodium तो number of molecules का भी formula है हमारे पास in fact number of molecules नियोगा आटम सोगा sodium तो atom होता है तो यानि हमको number of atoms निकालना है so again the same formula यह वह देखिए number of atoms या molecules यहां पर atom है element है तो atom होगा atoms का number कैसे निकालना है given mass by molar mass into the number of moles into an avocado constant per number of moles नहीं दिया हमको mass दिया हुआ तो हम वही यूज करें number of moles क्या होता है given mass by molar mass into Avogadro's constant that is कितना मास दिया हुआ इसका 46 gram by molar mass कितना है sodium का अभी लिखा था हमने 23 gram ठीक है इंटू 6.022 into 10 raise to 23 अभी यह हो जाएगा 23 2s are 46 2 को multiply कर लो 6.022 से कितना आ जाएगा 12.044 into 10 raise to 23 sodium atoms या फिर आप इसको फड़ा और तरीके से लिखो तो यह this camera trans 1.2044 into 10 raise to 24 sodium atoms ठीक है तो ऐसे कोशन आप असानी से कर सकते हो next वाला देखते हैं next वाले में आपको calculate mass of अब यहां पर हमको मोल्स दिया हुआ है और मास निकालना है देखते हैं कैसे होगा है तो यहां पर वाटर दिया है वाटर का molecular mass जो है आपको पता होगा कितना होता है वाटर का molecular mass let us see भाई वैसे 18 होता है देखते हैं hydrogen atomic mass 1 है into 2 hydrogen 2 plus oxygen atomic mass 16 है 2 plus 16 कितना होगा 18 तो यानी water का molecular mass जो है याद रहे 18 gram है sorry 18 unified mass है तो molar mass कितना हो गया बस gram लगा दो तो यू की जगर gram लगा दिया तो उसका molar mass हो गया तो molar mass दिया है हमको है ना यहां पर हमको क्या निकालना है mass निकालना है calculate the mass of 0.2 moles मतलब we are given with moles number of moles दिया है तो formula वही number of moles वाले लग जाएगा यही formula लगेगा number of moles is equal to given mass by molar mass अगर ना of number of moles का यह formula है तो हमको यहां पर number of moles दिया है कितना है 0.2 तो 0.2 is equal to given mass mass हमको निकालना है so mass by molar mass कितना है 18 इसको यहां भेज़ दो therefore mass कितना हो जाएगा जो हमको पुछा गया है 18 into 0.2 है ना कितना हो जाएगा 38 into the 36 यह हो जाएगा 3.6 gram ओके तो यहां पर हमको जो mass पूछा हुआ है वो कितना है 3.6 gram ओके next जो है वो देख लेते हैं हमको यहां पर exactly क्या दिया हुआ है है हाँ यहां पर नमबर ओफ सी ओर तू molecules इन जिरो पॉइंट एट ग्राम पर नमबर ओफ मॉले कूल्स पूछा हुआ है नूबर ओफ मॉले कुक्राइज यह नि आप यह फार्मला तो यूज नी करो चाट निस नबर आप मोल्स के तर्म में यह नबर of molecules so number of molecules formula जो है बोई लिख दो number of molecules is equal to अब यहां पर हमको क्या दिया हुआ है 0.8 ग्राम यानि मास्क दिया हुआ है तो आप यह number of mole फॉर्मॉला नहीं लिखो है क्या लिखो है गिवन mass by molar mass given mass by molar mass into our gatherer's constant that is 6.02 to 10 raise to 23 okay so that is number of molecules हमको निकालना है तो निकल जाएगा given mass कितना है 0.88 by molar mass कितना है molar mass कितना दिया हुआ है it is co2 in fact co2 का molar mass क्या हो जाएगा carbon का है 12 oxygen का है 16 और 2 oxygen है इसके लिए 16 into 2 कितना हो गया यह 12 plus 32 that is 44 यानि इसका molar mass हो गया 44 gram एक molecule का mass अगर 44 unified mass है तो molar mass बस 44 के आगे क्या लगा दिया gram लगा दिया तो given mass by molar mass into 100 sorry into our gatherer's constant that is 6.02 to 10 raise to 23 अब यह तो असानी से हो जाएगा 44 2s are 88 होता है क्योंकि यहां पर 0.88 है तो यह हो जाएगा 0.02 है ना so that is अब यह this can be written as 0.02 है यह 2 into 10 raise to minus 2 लिख सकते हो और यह 6.022 into 10 raise to 23 that is 2 into 6.02 कितना हो गया 12.044 into 10 raise to 23 minus 2 that is 10 raise to 21 हो गया जिसको आप 1.2044 into 10 raise to अभी आपर यह 10 raise to 21 हो गया या फिर आप इसको ऐसे मत लेको आसानी से जैसा दिख रहा है simplified form में ऐसे ही लिख दो 10 raise to 21 ओके तो यह हो गया आपका number of co2 molecules आ गया है ठीक है यहां पर आपको अगर number of oxygen atoms भी पूछा है कैसे निकलेगा number of oxygen atoms आप देख रहे हो कि एक co2 molecule में 2 oxygen है तो इतने molecules में है ना एक co2 में अगर 2 oxygen है 2 molecules में कितने 4 होंगे 10 में कितने होंगे 20 होंगे वैसे ही इतने co2 molecules है तो उसमें क्या हो जाएंगे एक में 2 है ना तो आप इसको 2 से multiply कर दो कितना हो जाएगा 24.088 into 10 raise to 21 oxygen atoms आ गये हैं जितने oxygen atom आपको एक molecule में देख रहे हैं उस number से बस multiply कर देना है आपको उतने oxygen atoms यहां पर आ जाएंगे ओके next is which is containing more number of atoms अब यहां पर यह इस type का question भी आता है जैसे की दिया हुआ है कौन ज्यादा number of atoms contain कर रहा है let us see 100 gram of carbon दिया है और 10 gram of carbon दिया है और 10 gram of oxygen दिया हुआ है तो बस हमको number of atoms का जो formula है लगा दो number of atoms यहां पर number of molecule वाला what is that number of atom is equal to given mass by molar mass into Avogadro's constant है तो अभी हम यहीं चीज़ कार्बन के लिखते हैं कार्बन के लिए तो कितना हो जाएगा given mass कितना है 10 by carbon का molar mass carbon का atomic mass क्या होता है 12 तो molar mass भी 12 gram हो गया राइट इन्टू आवो गैद्रों constant यानी 6.022 10-23 इतने atoms हो जाएंगे इतने carbon atoms हो जाएंगे ठीक है और ऐसे ही oxygen का भी आप निकाल सकते हो given mass 10 है oxygen का molar mass 16 हो जाना atomic mass is 16, so molar mass 16 gram हो गया into आवो गैद्रों constant that is 6.022 10-23 इतने oxygen atoms हो गये अब अब अगर इसको डिवाइड करना चाहो तो डिवाइड कर लो otherwise यहां पर आपको डिवाइड करना ही पड़ेगा मैं इसे जनरली बता दू कि दोनों का numerator वाला value देखो सेम है 10-2 6.02 10-23 यहां भी वही है denominator में यहां पर नीचे 12 है यह 16 है अगर denominator में बड़ी value है तो numerator overall क्या हो जाएगा चोटा हो जाएगा यानि number of carbon atom will be greater than number of oxygen atoms यहां denominator चोटा है मतलब overall number बड़ा हो जाएगा ठीक है आप इसको divide करके आपको यहां multiply करना होगा आप वो चेक करके बताओ पर actually आप यहां logically देख सकते हो carbon atoms का number जादा होगा compared to oxygen atom क्योंकि numerator सेम है denominator में यहां पर छोटी value है और इधर बड़ी value है जो होप कि आप लोगों को यह चीज जो है clear हुई और अगर आपको इस तरह की और numerical सही है तो आप चैनल पर जाके चेक कर सकते हो या तो आप टाइप करो edu mantra bowl concept numericals आपको बहुत सारे आपको वीडियों सराओं जो की नहीं भी तो पांस वीडियों और मिल जाएंगे इसके उपर जिसमें मैंने काफी सारे अलग-अलग टेकनीक से यह numericals solve करने की टेकनीक आपको बताई है ओके थांकियो वाचिंग सी यू अगें